ओम महालक्ष्मी नमो नमः। मकर संक्रांति के दिन करे इन पांच वस्तुओं का दान, दूर होंगे ग्रह दोष, खुल जाएगा बंद किस्मत का ताला। दोस्तों, सनातन धर्म में मकर संक्रांति को विशेष महत्व दिया गया है। इस दिन सूर्य देव मकर राशि में प्रवेश करते हैं। इस साल मकर संक्रांति 15 जनवरी 2023 दिन रविवार को मनाई जाएगी। आइए जानते हैं मकर संक्रांति के दिन किन पांच वस्तुओं का दान करके आपके सभी ग्रह दोष दूर होंगे, साथ ही आपके बंद किस्मत का ताला खुल जाएगा। सबसे पहली चीज जो आपको मकर संक्रांति के दिन दान करनी है वो है तिल। जी हाँ, मकर संक्रांति के दिन आपको तिल का दान करना है। गौरतलब है कि मकर संक्रांति को तिल संक्रांति भी कहा जाता है। इस दिन तिल का विशेष महत्व होता है। मकर संक्रांति के दिन तिल का दान करने से शनि दोष दूर होता है। इस दिन आपको भगवान विष्णु, सूर्यदेव और शनिदेव की तिल से पूजा करनी चाहिए। दूसरी चीज जो आपको मकर संक्रांति के दिन दान करनी है वो है घी। बता दें, मकर संक्रांति के दिन घी का दान करने का विशेष महत्व है। इस दिन घी का दान करने से सूर्य और गुरु का दोष दूर होता है। ऐसे में आपको मकर संक्रांति के दिन घी का दान जरूर करना चाहिए। तीसरी चीज जो आपको मकर संक्रांति के दिन दान करनी है वो है काला कंबल। मकर संक्रांति के दिन काले कंबल का दान करना बेहद शुभ माना गया है। मान्यता है कि इस दिन गरीबों के बीच काला कंबल दान जरूर करना चाहिए। ऐसा करने से राहु के अशुभ प्रभाव दूर होते हैं। चौथी चीज जो आपको मकर संक्रांति के दिन दान करनी है वो है गुड़। धार्मिक मान्यता है कि मकर संक्रांति के दिन गुड़ का दान करने से शनि, गुरु और सूर्य तीनों के दोष दूर होते हैं। ऐसे में मकर संक्रांति के दिन तिल और गुड़ के लड्डू दान जरूर करें। पांचवी चीज जो आपको मकर संक्रांति के दिन दान करनी है वो है खिचड़ी। मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी का दान जरूर करना चाहिए। ऐसा करने से शनि दोष दूर होता है। मकर संक्रांति के दिन चावल और उड़द की काली दाल की खिचड़ी बनाकर गरीबों के बीच दान करें। तो दोस्तों, मकर संक्रांति के दिन इन पांच वस्तुओं का दान करके आपके ग्रह दोष दूर होंगे, साथ ही आपके बंद किस्मत का ताला खुल जाएगा।
इसके साथ ही मकर संक्रांति के दिन स्नान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन सभी को गंगा में स्नान करना चाहिए। मान्यता है कि मकर संक्रांति के दिन नदियों में स्नान करने से सभी पापों से छुटकारा मिलता है। अगर आप नदी स्नान करने नहीं जा पा रहे हैं तो घर पर ही नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान कर ले। ओम महालक्ष्मी नमो नमः। धन्यवाद।